Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप बहुत अच्छे होंगे एंड इस फेस्टिव सीज़न को एंजॉय कर रहे होंगे। सो ये लुक मैंने क्रिएट किया है for the upcoming festival that is Bhai Dooj. तो बहुत ही इजी सा makeup look है, बिगनर फ्रेंडली है, अफोर्डेबल प्रोडक्ट के साथ आप इसको बहुत ही अच्छे से क्रिएट कर लोगे। आईज़ में मैंने यूज़ किया है cut crease, ये हाफ cut crease है एंड बहुत ही ईजी टू क्रिएट है। इस लुक को आप डे में बहुत अच्छे तरीके से वियर कर सकते हो एंड ऑल्सो ये लुक आपका with India Indo western and ethnic wear के साथ बहुत इजीली चला जाएगा। तो बिना कुछ बोलते हुए आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, पहले मैं ले रही हूँ गुड वाइब्स का ग्रीन टी टोनर। इसको मैं बहुत अच्छे तरीके से मैं अपने फेस पे अप्लाई करके स्प्रेड करके हल्का सा मसाज कर लूँगी। क्लिनसिंग मैंने पहले ही कर ली है एंड then मैं मूव करूँगी मॉइस्चराइज़र की तरफ। मॉइस्चराइज़र में मैं ले रही हूँ निविया का मॉइस्चराइज़र, क्रीम बेस्ड मॉइस्चराइज़र है, विंटर के लिए परफेक्ट है, बहुत ही अच्छी तरीके से आपके स्किन को भी हाइड्रेट करता है। तो मैं इसको लेके बहुत अच्छी तरीके से मैं आ, मसाज कर लूँगी एंड then मैं ले रही हूँ गुड वाइब्स का vitamin C and vitamin E serum. इसको लेके बहुत ही अच्छे तरीके से अपने फेस पर लगा लूँगी। ये ग्लोइंग सीरम है। Then move करूँगी बेस की तरफ। पहले मैं लगा रही हूँ प्राइमर। तो मेरे नोज़ एरिया के पास एंड थोड़ा सा चिन के पास ओपन पोर्स है, तो मैं इसको बहुत अच्छी तरीके से मैं इसको लगा लूँगी उन एरियाज़ पे, क्योंकि ये पोर मिनिमाइज़र है तो मैं इसलिए अपने स्किन टाइप के अकॉर्डिंग ही मैंने प्राइमर चूज़ किया है। Then मैं करूँगी colour correction. So colour correction में मैं इस बार ऑरेंज करेक्टर नहीं यूज़ कर रही हूँ, मैं यूज़ कर रही हूँ अपने स्किन टोन से दो शेड ऊपर का कंसीलर। तो इस पैलेट में जो सबसे डार्क सा कंसीलर है मैं उसको लेके बहुत ही अच्छे तरीके से अपने उन एरियाज़ पे लगाऊंगी जहाँ पे मेरे कलर डिस्कलरेशन है। तो मैं इसको अंडर आइज़ अपने माउथ एरिया के रीजन पे बहुत अच्छे तरीके से मैं इसको लगा लूँगी ताकि मुझे बहुत अच्छे तरीके से एक कवरेज मिल जाए। तो मैं सेम उसी तरीके से मैं दूसरे आइज़ पे भी इसी तरीके से बहुत अच्छे से अप्लाई कर लूँगी एंड then मैं एक डैब ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको मैं ब्लेंड कर लूँगी। तो बहुत ही अच्छे से ये ब्लेंड भी हो जाएगा एंड एक मेरे को अच्छी कवरेज भी मिल जाएगी। एंड then मैं मूव करूँगी दूसरे स्टेप की तरफ। सो मैं यहाँ पे अभी ब्लेंड कर रही हूँ अपने फेस को एंड then मैं लूँगी सेम पैलेट से एक ब्राइटनिंग सा कंसीलर। सो ये वार्म टोन में है, येलोइश टिंट है इसमें। इसको लेके मैं अपने उन एरियाज़ पे लगाऊंगी जहाँ पे मैंने डार्क शेड का कंसीलर अप्लाई किया था। तो ये भी बहुत अच्छे तरीके से मैं अप्लाई कर लूँगी। इसको लगाते ही आप देखना मेरा फेस बहुत अच्छा सा ब्राइटन हो जाएगा। ये स्टेप करना इसलिए ज़रूरी है, अगर आप डार्क शेड के ऊपर डायरेक्ट अगर आप फाउंडेशन लगा लोगे तो आपका जो फेस है वो थोड़ा सा ग्रे दिखेगा और फाउंडेशन काला पड़ने लगेगा। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप कलर करेक्शन बहुत अच्छे तरीके से करो। अगर आपके फेस पे इतना ज़्यादा डार्क सर्कल नहीं है, पिगमेंटेशन नहीं है, तो आप इस स्टेप को अवॉइड भी कर सकते हो। और अगर आप fair to medium skin tone पे हो तो आप पीच करेक्टर भी यूज़ कर सकते हो। सो, मेरा हो गया है यहाँ पे कलर करेक्शन डन। अब मैं ले रही हूँ स्मैश बॉक्स का, का फाउंडेशन। दो पंप लेके मैं बहुत अच्छे तरीके से इसको अपने फेस पे डॉट डॉट करके लगा लूँगी एंड then मैं इसको करूँगी ब्लेंड। सो मैं ब्लेंडिंग के लिए अगेन ब्रश की जगह पे मैं ब्यूटी ब्लेंडर ले रही हूँ। ब्यूटी ब्लेंडर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये बहुत ही नेचुरल फिनिश आपको देता है। अगर आपको थोड़ा हैवी मेकअप चाहिए तो आप ब्रश यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर आपको नेचुरल फिनिश चाहिए तो आप ब्यूटी ब्लेंडर के साथ आप जा सकते हो। तो मैंने भी वही किया है, ब्यूटी ब्लेंडर को कर लिया है मैंने डैप, यानी कि पानी में अच्छे तरीके से भिगो के उसको निचोड़ लिया है एंड then मैं अपने फेस पे उसी से बहुत अच्छे तरीके से फाउंडेशन को अप्लाई कर रही हूँ। अब मैं करूँगी कॉन्टोरिंग। सो मैं कॉन्टोरिंग के लिए ले रही हूँ आईटेक्स डैजलर का कॉन्टोर स्टिक। ये बहुत ही अफोर्डेबल है and one of my favourite. तो मैं इसको डॉट डॉट करके मैं अपने उन एरियाज़ पे लगा लूँगी जहाँ पे मुझे कॉन्टोरिंग की रिक्वायरमेंट है। फोरहेड पे मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मेरा फोरहेड बहुत बड़ा है, तो मैं पहले हॉलो ऑफ द चीक्स, उसके बाद मैं जॉ लाइन पे मैं करूँगी ताकि मेरा जॉ थोड़ा सा शार्प दिखे और मेरी जो डबल चिन है वो छुप जाए। एंड then मैं फोरहेड की तरफ करूँगी क्योंकि मेरा फोरहेड बहुत बड़ा है तो वो थोड़ा सा पतला छोटा दिखे। तो मैं इस तरीके से पूरे फेस पे अच्छे तरीके से कर लूँगी कॉन्टोर। एंड then मैं ले रही हूँ शुगर का concealer, it is in the shade forty brief. ये shade one of my favourite है एंड ये ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है। अब मैं इसको एक साल से ऊपर हो गया इसको यूज़ करते हुए एंड अब मैं नया ढूंढ रही हूँ, मुझे ये शेड मिल ही नहीं रहा है मार्केट में। हाउएवर इसको लेके मैं अच्छे तरीके से मैं कंसील कर लूँगी अपने अंडर आइज़ पे एंड then अपने हाई पॉइंट्स पे। तो मैं इसको लेके बहुत अच्छे तरीके से सेम डैब ब्यूटी ब्लेंडर लेके मैं बहुत अच्छे तरीके से कर ले रही हूँ इसको ब्लेंड। एंड then मैं अ, अपने साइड ऑफ द चीक्स पे भी करूँगी ताकि जो मेरा कॉन्टोर है वो थोड़ा सा शेप में दिखे। तो मैं यहाँ पे अंडर आइज़ पे अच्छे तरीके से मैं कर रही हूँ ब्लेंड अपने कंसीलर को। अच्छा, कंसीलर को आप एक और काम कर सकते हैं, थोड़ी देर के लिए आप कंसीलर लगा के उसको छोड़ दीजिए like ten to twenty seconds and then आप उसको ब्लेंड कीजिए तो आपको कवरेज बहुत अच्छा मिल जाएगा। तो मैंने भी सेम यही किया है, मैंने अच्छे तरीके से इसको कर लिया है ब्लेंड एंड then मैं इसको करूँगी सेट। सेट करने के लिए मैं ले रही हूँ मार्स का बनाना पाउडर। बनाना पाउडर मैं इसलिए ज़्यादा यूज़ करती हूँ क्योंकि मेरा स्किन टोन है from deep medium to deep skin tone, तो मैं बनाना मेरे स्किन पे ज़्यादा अच्छे से जाता है। तो मैं इसी तरीके से लेके अपने पाउडर से बहुत अच्छे तरीके से फेस को शेप दे दूँगी अंडर एरिया पे, अंडर आई, नोज़ एंड जहाँ पे मैंने कॉन्टोर किया था अंडर that area मैं वहाँ पे भी लगा लूँगी एंड इसको मैं छोड़ दूँगी सेट होने के लिए। उसके बाद मैं आईब्रो की तरफ मूव कर रही हूँ। आईब्रो के लिए मैंने लिया है फेसेस कनाडा का ये पेंसिल। ये पेंसिल बहुत ही प्यारा पेंसिल है। सो ये जेल फॉर्म में आता है एंड साथ में इसके पुली भी है, तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसको लगा के आप इसको ब्रश आउट भी कर सकते हो। जो भी एक्सेस प्रोडक्ट होगा तो वो लग जाए, निकल जाएगा। तो मैंने भी यही किया है। पहले सबसे पहले अपने आईब्रो को मैंने उन एरियाज़ पे फिल किया है जहाँ पे मेरा आ, कम हेयर्स है एंड then मैं उसको बहुत अच्छी तरीके से ब्रश आउट कर ले रही हूँ ताकि जो भी एक्सेस प्रोडक्ट है वो निकल जाए। अब मैं करूँगी अपने आईज़ की तरफ मेकअप। तो मैं आ, यहाँ पे ले रही हूँ सेम शुगर का फोर्टी ब्रीफ कंसीलर। इसको लेके मैं आईज़ पे बहुत अच्छी तरीके से बेस बना लूँगी। अगर आप कंसीलर नहीं यूज़ कर रहे हो तो आप आई प्राइमर भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल कंसीलर से ही बेस प्रिपेयर करूँगी। तो मैंने बहुत अच्छे तरीके से लगा लिया है कंसीलर को एंड then मैं इसको करूँगी डैप ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड। तो मैं यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर लेके बहुत अच्छी तरीके से कर ले रही हूँ ब्लेंड एंड ऑल्सो आईब्रो को भी थोड़ा सा शेप देने की कोशिश करूँगी ताकि जो भी अगर एक्स्ट्रा प्रोडक्ट इधर उधर लग गया हो तो वो क्लीन हो जाए। Then मैं ले रही हूँ one of my favourite shadow palette eye magic का। इसको मैं अपने कॉन्टोर एरिया पे एक लाइट ब्राउन सा शेड लेके लगाऊंगी। कॉन्टोर एरिया का मतलब होता है आईज़ के क्रीज के ऊपर का जो एरिया होता है उसको हम कॉन्टोर रीजन बोलते हैं। तो अबव the crease line मैं इसको लेके बहुत अच्छी तरीके से मैं ब्लेंड कर लूँगी to and fro to and fro motion में। एंड then मैं इसको बहुत अच्छे तरीके से कलर को बिल्ड करूँगी, कम कम प्रोडक्ट को लेके बिल्ड करूँगी। Then मैं सेम जो मेरा शुगर का फोर्टी कंसीलर था वो मैं लेके एक cut crease ड्रॉ कर रही हूँ। यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे मैं कंसीलर क्रीज लाइन से लेके अपने आई बॉल जहाँ पे मेरा ख़त्म होता है मैं वहाँ तक उसको लगा रही हूँ। सेम मैं दूसरे आईज़ पे भी यही करूँगी। मैंने हाथ पे थोड़ा सा कंसीलर निकाल लिया और एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैं यहाँ पे अच्छी तरीके से अपने कंसीलर को अपने आईज़ से लिड से लेके बीच तक मैं लगा लूँगी एंड then और इसको अच्छी तरीके से एक शेप देने की कोशिश करूँगी। एंड then मैं लूँगी एक गोल्डन सा शेड एंड ये गोल्डन सा शेड लेके आ, मैं इस जहाँ पे मैंने कंसीलर अप्लाई किया था मैं सेम इसको उसी के ऊपर मैं प्लेस करूँगी। आप ब्रश की हेल्प से भी कर सकते हैं। ब्रश में क्या होती है, जो प्रोडक्ट का इंटेंसिटी होता है ना वो थोड़ा कम हो जाता है। आप इसको हैंड पे भी पिक करके आप बहुत अच्छी तरीके से लगा सकते हैं। तो ये जो शेड है ना ये थोड़ा शिमरी शेड है, तो मैंने इसका सेम क्या किया है लेके बहुत अच्छे तरीके से अप्लाई कर लिया है। फिर डार्क ब्राउन शेड लेके मैं उसको क्रीज लाइन को अच्छी तरीके से मैं डिफ़ाइन करूँगी। तो मैं यहाँ पे एक ब्राउन कलर लिया है मैंने, डार्क ब्राउन शेड, और मैं उसको क्रीज पे एक लाइन ड्रॉ कर रही हूँ।
सेम मैं दूसरी आइज़ के साथ भी यही करूँगी। तो मैंने बहुत ही एक पतला सा ब्रश लिया है, मतलब ये डेंस ब्रश है एंड इसमें मैंने ब्राउन कलर को पिक करके मैंने क्रीज लाइन पे अप्लाई कर लिया है। एंड then जो वो हार्श लाइन दिख रहा था उसको मैं ब्लेंडिंग ब्रश में लेके मैं अच्छे तरीके से उसको ब्लेंड कर लूँगी। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे blending brush to and fro motion में लेके उसको मैं ब्लेंड कर ले रही हूँ। एंड then आप देखो अब मैंने क्या किया है, मुझे थोड़ा सा ना आई का कलर कम लग रहा था, गोल्डन कलर, तो मैंने सेम हैंड पे ही थोड़ा सा लेके मैंने यहाँ पे अप्लाई कर लिया है अपने जहाँ पे मैंने कंसीलर अप्लाई किया था। एंड ये बहुत ही पॉपी सा कलर निकल के आया है। तो साइमल्टेनियसली अगर आपको लग रहा है कि ब्रश से आपकी इंटेंसिटी कम आ रही है तो आप हाथ से भी कर सकते हो। Then मैं सेम वही light brown sorry dark brown colour लूँगी एंड then इसको मैं आउटर कॉर्नर पे बस मैं कलर को प्लेस करूँगी। साइमल्टेनियसली मैं दूसरे आइज़ पे भी यही कर रही हूँ, डार्क ब्राउन सा कलर ले रही हूँ और उसको अपने आइज़ पे मैं प्लेस कर रही हूँ। तो मैं इसको प्लेस करूँगी एंड then उसको क्रीज एरिया तक ले जाके बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड करूँगी। सो यही है आई मेकअप, बहुत ही इजी आई मेकअप है। फाइव टेन मिनट्स में आप बहुत ही अच्छे से आप इसको क्रिएट कर लोगे, इतना ज़्यादा हैसल भी नहीं है एंड cut crease भी बहुत जल्दी आपका क्रिएट हो जाएगा। तो मैं इसको सेम वही कर रही हूँ, आउटर कॉर्नर से मैं क्रीज लाइन तक ले जाके इसको मैं कर ले रही हूँ अच्छी तरीके से ब्लेंड। ब्लेंड आपको बहुत अच्छे तरीके से करना है क्योंकि ब्लेंडिंग ही एक ऐसी चीज़ है जो आपके लुक को बहुत ही अच्छा बनाती है। अब मैंने कर लिया है I look complete. अब मैं ले रही हूँ म्यूज़िक ला का जेल आईलाइनर। सो आप कोई भी जेल आईलाइनर यूज़ कर सकते हो, मुझे इसकी पिगमेंटेशन बहुत प्यारी लगती है तो मैंने यही वाला यूज़ कर लिया है। और मैंने कोई ड्रामेटिक नहीं ड्रॉ किया है, ना मैंने विंग किया है। मैंने सिर्फ और सिर्फ जहाँ से मेरा आई लाइनर आई पॉइंट ख़त्म शुरू होता है मैं वहाँ से लेके इनर कॉर्नर तक बस लेके जा रही हूँ और मैंने ऐसे ही आईलाइनर बहुत अच्छे तरीके से मैंने ड्रॉ कर लिया है। अब मेरे मैंने जो अपने फेस पे पाउडर को छोड़ा था बेकिंग के लिए उसको मैं बहुत अच्छे तरीके से आ, मैं उसको डस्ट ऑफ कर लूँगी, अपने पूरी फेस पे अप्लाई कर लूँगी ताकि मेरा फेस लॉक हो जाए। अब मैं ले रही हूँ आई मैजिक का professional contour and highlight palette और इसमें से मैं ब्रॉन्जर शेड लूँगी एंड उसको मैं अपने जहाँ जहाँ पे मैंने कॉन्टोर किया था मैंने उस वहाँ पे मैं इसको अप्लाई कर दूँगी। अब आप देखो ये बहुत ही प्यारा सा फेस को एक कट और स्कल्प्टेड लुक दे रहा है। तो मैं इसको सेम नोज़ पे भी लेके बहुत अच्छे तरीके से मैं इसको अप्लाई कर लूँगी ताकि मेरा नोज़ भी बहुत शार्प और अच्छा लगे। तो मैं यहाँ पे वही कर रही हूँ, इसको नोज़ पे लगा के बहुत अच्छे तरीके से मैं ब्लेंड कर ले रही हूँ। उसके बाद मैंने अपने बेस को कर लिया है फिक्स विथ म्यूज़िक विद दी फेसेस कैनेडा का स्प्रे से। एंड then मैं ले रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का गिव मी मोका शेड का एक न्यूड लिपस्टिक और मैं इसको लगा ले रही हूँ बहुत अच्छे तरीके से अपने फेस पे। एंड then मैं मूव करूँगी हाईलाइट की तरफ। देन मैं बहुत अच्छे से एक हाइलाइटर मैं लूँगी और जो भी मेरे हाई पॉइंट्स है मैं वहाँ पे लगा लूँगी। अच्छा, मैंने यहाँ पे बहुत थोड़ा सा ब्लश यूज़ किया है, ब्लश मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया है यहाँ पे। तो अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे तरीके से आप ब्लश भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसको थोड़ा सा ब्रॉन्जिंग लुक देने के लिए मैंने ब्रॉन्ज़र ही अप्लाई किया था, मैंने ब्लश ज़्यादा यूज़ नहीं किया है। अब मैंने अपना हाईलाइट कर लिया है। अब मैंने काजल भी वेयर कर लिया है। काजल मैंने एन वाई बाय का मैंने लिया था। एंड देन मैं उसको अच्छे से मैं लगा के जो मेरा डार्क शेड ऑफ ब्राउन था जो मैंने आउटर कॉर्नर पे लगाया है, सेम मैंने उसको आइज़ के नीचे भी अप्लाई कर लिया। अब मैं ले रही हूँ बॉन्सॉन का आ, ये लैशेस, ये बहुत ही नेचुरल फिनिश लैशेस है। एंड मिस क्लेयर का ट्रांसपेरेंट लैश ग्लू लेके मैं इसको अपने लैशेस पे लगा लूँगी एंड देन उसको ड्राई कर लूँगी। एंड देन बहुत इजीली इसको बीच से पकड़ के पहले मैं मिड में अप-, लगाऊंगी एंड देन दोनों साइड पे मैं चिपका लूँगी। देन मैं क्या कर रही हूँ, मैं बहुत अच्छी तरीके से मस्करा अप्लाई कर लूँगी ताकि मेरे आई लैशेस और फेक आई लैशेस में गैप ना रहे। सो ये हो गया है मेरा लुक पूरा कंप्लीट। आपको कैसा लगा आप मुझे ज़रूर बताना। अगर आप ये लुक रिक्रिएट करते हो तो मुझे इंस्टा पे टैग ज़रूर करना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा इंस्टा डिटेल्स ऑलरेडी मेंशन है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं ऐसे ही वीडियोस आपको लाती रहूँगी एंड जल्दी मेरे, अ, वीडियोस पे स्टार्ट होने वाला है गिव।